अच्छा, ये मैं क्या लगा रही हूँ आज अपने फेस पे। दरअसल आप लोगों को भी ना नोज़ वाले एरिया पर, नोज़ के साइड वाले एरिया पर blackheads, whiteheads ये प्रॉब्लम आ जाती होगी। लोअर लिप होता है उसके नीचे वाले एरिया पर छोटे छोटे काले दाने, सफ़ेद दाने यानी कि blackheads, whiteheads, clogged pores, ये सारी चीज़ें आती होंगी। ये क्या होता है, क्यों होते हैं ये चीज़? दरअसल हमारी स्किन पर छोटे छोटे छेद होते हैं जिन्हें कि हम रोम छिद्र यानी कि पोर्स कहते हैं। ये पोर्स के अंदर अगर गंदगी भर जाती है, जैसे कि हम एनवायरनमेंट के कॉन्टैक्ट में आते हैं, डर्ट के कॉन्टैक्ट में आते हैं, तो ये blackheads कहलाते हैं, यानी कि ये धीमे धीमे और काले होने लगते हैं और blackheads का रूप ले लेते हैं। अगर हमारे स्किन पर डेड सेल्स और ऑयल, सीबम ये हमारी स्किन के इन पोर्स के अंदर घुस जाता है, भर जाता है, तो ये प्रॉब्लम वाइट हेड कहलाती है। तो I hope आपको black head and white head का डिफरेंस अब समझ में आ गया होगा। तो अब क्वेश्चन ये है कि अब इन whiteheads blackheads को हम स्किन से दूर कैसे करेंगे, क्योंकि इससे तो हमारे रोम छिद्र बड़े बड़े दिखने लगेंगे, गंदे होने लगेंगे। नहीं रिमूव करोगे तो आपको acne, blackheads, white head, pimple ये सारी प्रॉब्लम्स आने लगेंगी और बहुत ही ज़्यादा भद्दी लगेंगी। तो इसके लिए आप किसी भी नीम फेस वॉश का यूज़ करें, किसी अच्छे जेंटल फेस क्लेंजर का यूज़ करें। सेकंड उपाय है कि आप इस तरीके से disprin की टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। सुनकर थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन इसके बारे में मैं चाहूँगी कि आप लोग गूगल पर एक बार पढ़ें। disprin की जो टैबलेट होती है वो सिरदर्द के अलावा आप उसे इस तरीके से Acne, पिंपल्स यानी कि आपके माउथ के अराउंड जो पिगमेंटेशन हो जाती है, या फिर आप blackheads whiteheads को रिमूव करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको इस्तेमाल करने से पहले इसकी एक्सपायरी डेट चेक कर लेनी है। जैसे कि ये 2024 में एक्सपायर होगी और अभी 2022 चल रहा है, तो इसे मैं यूज़ कर सकती हूँ। और जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगी उसी तरीके से आपको यूज़ करना है। ओवर स्मार्ट बिल्कुल भी नहीं बनना है। सिर्फ दो चीज़ें आपको लेनी है। एक रुपये की ये गोली आ जाती है disprin की, और साथ में आपको लेना है गुलाब जल यानी कि रोज़ वाटर। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, जो भी टैबलेट्स होती हैं उनके बीच में अगर इस तरीके से लाइन बनी होती है ना, तो इसका मतलब आप उन टैबलेट्स को बीच में से ब्रेक कर सकते हो। जिन टैबलेट्स पे ये लाइन नहीं होती है इसका मतलब हम उन्हें ब्रेक नहीं कर सकते और इनका इस्तेमाल तोड़ करके नहीं किया जाता है, ठीक है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जो कि आप लोगों को ध्यान रखनी चाहिए। तो मेरे को सिर्फ वाइट हेड की प्रॉब्लम होती है, इसलिए सिर्फ मैं आधी टैबलेट का यूज़ करूंगी। अगर आपको blackheads भी हैं और आपके नोज़ एरिया पर, चिन एरिया पर, फोरहेड पर भी हैं, तो आप पूरी टैबलेट भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन एक से ज़्यादा टैबलेट आपको इस्तेमाल नहीं करनी है। सिर्फ दो से चार बूंद ही इस पर आपको रोज़ वाटर की गिरानी है, इससे ज़्यादा नहीं गिरानी है वरना ये पतला हो जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसे तुरंत अपने फेस पर लगा लेना है। लेकिन अप्लाई करने से पहले जो सावधानी आपको बरतनी है वो ये है कि आपका चेहरा धुला हुआ होना चाहिए, यानी कि आपने अपने फेस को अच्छे से वॉश किया हुआ होना चाहिए। साफ चेहरे पर ही आपने इसे लगाना है। नोज़ पर लगाएं, नोज़ के साइड वाला एरिया होता है वहाँ पर बहुत ज़्यादा whiteheads आते हैं तो वहाँ पर भी लगा लें। जो चिन के नीचे वाला एरिया होता है वहाँ पर भी blackheads भर जाते हैं, आप वहाँ पर भी इसे लगा सकते हैं। अच्छा, एक बात का और आप ख्याल रखें कि आप इसे पूरे फेस पर बिल्कुल ना लगाएं, जहाँ पर भी आपको प्रॉब्लम है सिर्फ वहीं लगाएं, यानी कि जहाँ पर आपको blackheads and whiteheads आ रखे हैं नोज वाले एरिया पर, बेसिकली टी जोन एरिया पर आप इसे लगा सकते हैं, या फिर माउथ के अराउंड जहाँ पर ब्लैक स्पॉट्स आ जाते हैं, पिगमेंटेशन हो जाती है, वहाँ पर भी आप इसे लगा सकते हैं। मैं चाहूँगी कि आप इसके बारे में गूगल पर एक बार पढ़ें, उसके बाद ही इस्तेमाल करें।
या फिर इस्तेमाल करने से पहले आप एक बार इसका पैच टेस्ट ज़रूर लेके लेके कांच के नीचे वाले एरिया पर आप इसे लगाकर 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ें। अगर कोई भी दिक्कत नहीं होती है तो फिर आप इसे सेफली यूज़ कर सकते हैं। वैसे 95 परसेंट लोगों के लिए कोई भी दिक्कत नहीं होती है, सबको रिजल्ट मिलते हैं, मेरे को भी रिजल्ट मिलते हैं, लेकिन स्टिल आप एक बार इसका पैच टेस्ट ले लें। अब इसे आप 10 मिनट के लिए ही अपने फेस पर छोड़ेंगे, 10 से ज़्यादा मिनट के लिए आपको इसको चेहरे पर नहीं रखना है, केवल इसके सूखने तक का वेट करना है। 10 मिनट के बाद आपको अपना चेहरा वॉश कर लेना है। अब 10 मिनट हो गए हैं, मेरे चेहरे पर ये अच्छे से ड्राई हो गया है, तो मैं इसे सादा पानी से सादा पानी से आपने इसे वॉश कर लेना है। तो मैं इसे अपने चेहरे को वॉश कर लूँगी, उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। तो मैंने अपने चेहरे को वॉश कर लिया है। उसके बाद मोस्टली गलती क्या करते हैं लोग, तौलिया से ऐसे अपने चेहरे को रगड़ डालते हैं, तो नहीं, ऐसा नहीं करना है। ऐसे करने से चेहरे पर रेडनेस आ जाती है, ठीक है। आपने हमेशा डैब डैब करके ही अपने चेहरे को पोंछना होता है, जिससे कि सारा जो पानी है वो निकल जाए और स्किन भी इरिटेट ना हो। अब आप कोई भी मॉइस्चराइज़र आपको मस्ट लगाना ही लगाना है, जो भी मॉइस्चराइज़र आप यूज़ कर सकते हो, नहीं है तो आप एलोवेरा जेल भी लगा सकते हो। मैं सेटाफिल मॉइस्चराइज़र यूज़ करती हूँ जो कि बहुत अच्छा होता है। तो अच्छा, आप इस चीज़ को समझना कि ये जो हमने disprin की टैबलेट इस्तेमाल की है ये हमारी स्किन पर काम कैसे करेगी। इसके अंदर होता है सैलिसिलिक एसिड, और सैलिसिलिक जो एसिड होता है उसका काम ही यही होता है कि हमारे pores ko cleanse करने का काम करता है। जो pores होते हैं उनके अंदर जाकर भरी हुई गंदगी को बाहर निकालता है, यानी कि एक्सफोलिएट करने का काम करता है। तो अब आप एक चीज़ समझिए कि जब इसने स्किन के अंदर से गंदगी को बाहर निकाला तो स्किन ऑब्वियसली ड्राई होगी। तो स्किन ड्राई को बचाने के लिए आपने क्या करना है, आपने लगाना है मॉइस्चराइजर, ठीक है। एक और बात कि आपने इस रेमेडी को केवल रात के समय में ही इस्तेमाल करना है, यानी कि सोने जाएं, सोने से पहले ही आपने इसे लगाना है, क्योंकि डे टाइम में सन एक्सपोजर हो सकता है जिसकी वजह से आपको दिक्कत आ सकती है। तो केवल नाइट टाइम में ही आप इस रेमेडी को इस्तेमाल करें, ठीक है। लगाने के दो दिन बाद फिर से आपने इस रेमेडी को लगाना है और लगभग एक से डेढ़ महीने तक आपके जो whiteheads blackheads है वो आपके चेहरे पे बिल्कुल भी नहीं आएंगे। एक टैबलेट लेनी है, दस मिनट के लिए इसे अपने चेहरे पे लगा के रखना है। हमेशा सिर्फ और सिर्फ नाइट टाइम में ही आपने इस रेमेडी को लगाना है। उसके बाद मॉइस्चराइजर ज़रूर लगाना है एंड महीने में सिर्फ दो बार आपको इसका इस्तेमाल करना है, उससे ज़्यादा नहीं लगाना है।